आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ घर की सामग्री से बनी, घर में बनी बहुत ही स्वादिष्ट, कम सामग्री से बनकर तैयार होने वाली ये मावा और besan ki barfi. तो आइए फ्रेंड्स, देर न करते हुए हम लोग जल्दी से देखते हैं कि ये मावा और besan ki barfi कैसे बनी है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ललिता और स्वागत करती हूं आप सबका LALITA KITCHEN में। तो बेसन और मावा की बर्फ़ी बनाने के लिए मैं गैस ऑन करके कढ़ाई रख दी हूँ गैस पे, और कढ़ाई जो है गर्म हो गई है। तो ये देखिए कढ़ाई गर्म हो गई है। अब इसमें मैं डालूँगी हाफ कप घी, यानी जिस कप से मैं एक कप बेसन ली हूँ उसी कप का हाफ कप मैं घी ली हूँ, यानी बेसन का हाफ घी लेना है। तो घी जैसे ही मेल्ट हो जाएगा बेसन को डालेंगे और अच्छे से भूनेंगे बेसन को। बेसन को पहले छान लेंगे, उसके बाद भूनेंगे। बेसन को छान करके यूज़ करेंगे। तो मैं बेसन छान ली हूँ। तो ये देखिए मिक्स करते हुए मैं बेसन को लो फ्लेम पे भूनना है। मैं लो फ्लेम पे बेसन को भून रही हूँ और भूनते भूनते आप देखेंगे कि जैसे ही बेसन जो है आपकी भुन जाएगी, जैसे जैसे बेसन भुनेगी ये अपने आप लिक्विड फॉर्म में आ जाता है। तो ये देखिए, और इसमें क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा एक से दो चम्मच मिल्क डालेंगे। मिल्क डाल डाल कर इसे भुनेंगे। मिल्क डालने से क्या होगा, आपकी जो बर्फ़ी जो है बहुत ही दानेदार बनेगी और अच्छी बनेगी। तो ये देखिए बेसन जो है मैं 20 से 25 मिनट के लिए लो फ्लेम पे भून ली हूँ। काफ़ी अच्छी जो है बेसन भुन गई है, कलर भी बहुत परफेक्ट आई है। और इसमें मैं 100 ग्राम ग्रेट किया हुआ मावा डाल दी, खोआ। इसे भी मावा को भी भून लेंगे बेसन के साथ। तो ये देखिए मावा और बेसन भी अच्छे से एक दूसरे के साथ मिक्स हो गए हैं और बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। अब गैस को ऑफ कर देंगे और एक बर्तन लेंगे, इसमें डालेंगे एक कप चीनी और हाफ कप पानी। पानी आप चीनी जितना ले उसका हाफ पानी लेना है और हमें एक तार की चाशनी बनाकर तैयार करना है। तो ये देखिए चाशनी जो है एक तार की बन गई है। अब मैं इसमें चार हरी इलायची को कूट करके ले ली हूँ, उसे डाल दूँगी और मिक्स करूँगी, मिला दूँगी इसे। और एक बार चेक कर लेंगे कि हमारी एक तार की चाशनी हुई कि नहीं। तो ये देखिए जो शुगर सिरप है वो परफेक्ट बन गई है, एक तार की, एक तार सा बन रहा है ऐसे करने के बाद। ये देखिए, तो बस इतना ही हमें ऐसा ही शुगर सिरप चाहिए। गैस को ऑफ कर देंगे और बेसन में इस चाशनी को ऐड कर देंगे और मिक्स करेंगे। कंटिन्यू इसे मिक्स करेंगे।
तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है चाशनी के साथ बेसन। और फिर गैस को ऑफ़ कर देंगे और एक थाली मैं ली हूँ, थाली को मैं घी से ग्रीस कर ली हूँ। थाली को पहले से ही ग्रीस करके रखना है और फटाफट इसमें बेसन को डाल देना है। अब इसे एक बराबर कर लेंगे। तो ये देखिए, और दो घंटे बाद मैं बर्फ़ी में कट लगा दी थी, छोटे छोटे साइज़ की मैं बर्फ़ी में कट लगाई हूँ, कटिंग की हूँ इसकी। बर्फ़ी आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और दो घंटे बाद मैं कट लगा करके छोड़ दी थी और ये आठ घंटे बाद मैं बर्फ़ी को थाली से निकाल रही हूँ। तो आठ घंटे में बर्फ़ी जो है सेट हो गया है। मैं फ्रिज में नहीं रखी थी, ऐसे ही बाहर रखी थी इसे, तो फ्रिज में नहीं रखी थी। और आठ घंटे में बर्फ़ी जो है अपने आप सेट हो गया है। तो आप लोगों को एक निकाल कर दिखाती हूँ। तो मैं बिल्कुल छोटे साइज़ का बर्फ़ी बनाई हूँ, ज़्यादा बड़े साइज़ का नहीं बनाई हूँ। बर्फ़ी की साइज़ आप अपने अनुसार कम ज़्यादा बड़ी छोटी कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट बर्फ़ी मावा और बेसन की बन करके तैयार हुई है। बिना फूड कलर का, मैं कोई इसमें फूड कलर नहीं डाली हूँ, ना तो मैं कोई ड्राई फ्रूट डाली हूँ। अगर आप चाहें तो ऊपर से ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। जिस समय थाली में जिस समय बर्फ़ी को जमाना है तो उस टाइम आप बर्फ़ी के ऊपर उस टाइम आप ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं अपने पसंद के अनुसार। बट मैं नहीं डाली हूँ, मैं सिंपल बनाई हूँ सिर्फ मावा और बेसन से, और बहुत ही स्वादिष्ट बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज की ये बेसन की बर्फ़ी बेहद पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, मैं फिर मिलूंगी एक न्यू रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।